तो फ्रेंड्स, आपको अपना जो बैंक अकाउंट ऐड किए हैं Google pay में और आपका जो Message आ रहा है वो दूसरे बैंक से आ रहा है, तो इसका मतलब क्या होता है, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या है ये पूरा मामला। सबसे पहले मैं प्रोफाइल वाले ऑप्शन में क्लिक करता हूँ और बैंक अकाउंट जो लिखा हुआ है इस पर मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पर जिस बैंक में आपका प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे मैं पेटीएम पेमेंट बैंक को लिंक किया है और मेरा दूसरा बैंक को शो कर रहा है तो उसका भी दिख रहा है। मैनेज यूपीआई नंबर पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देख सकते हैं पेटीएम पेमेंट बैंक में मेरा मोबाइल नंबर को जो यूपीआई आईडी है उसे लिंक करने गए और मेरा जो लिंक जैसे किए उसके बाद Message आया, तो Message में यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है एच डी एफ सी बैंक यहाँ पर सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन यूपीआई आईडी हो चुका है। फ्रेंड्स, मेरा तो एच डी एफ सी बैंक में खाता भी नहीं है और मैंने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन जो किए हैं वो एच डी एफ सी बैंक के थ्रू नहीं किए हैं, पेटीएम पेमेंट बैंक के थ्रू किए हैं। तो इसका मतलब क्या है, क्या कारण है कि यहाँ पर एच डी एफ सी बैंक का Message आया है? तो मैं चलिए आपको पूरा वीडियो में दिखाऊंगा, पूरा वीडियो आपको दिखा देखना है कि ये क्या कारण है कि एच डी एफ सी बैंक की तरफ से ये Message आया है कि सक्सेसफुल रजिस्ट्रेशन हो चुका है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं क्या है कारण। सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको एक रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, प्लीज़ फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है। चलिए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आपको बैक आना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है मैनेज यूपीआई आईडीज़, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर मेरा जो Message आया है कि आपका जो रजिस्ट्रेशन हो चुका है एच डी एफ सी बैंक में, तो फ्रेंड्स मेरा पेटीएम पेमेंट बैंक के थ्रू ही रजिस्ट्रेशन की है, तो मेरा एच डी एफ सी बैंक के थ्रू कैसे हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो यूपीआई आईडी है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद लिखा होगा at the rate O K H D F C bank. Friends, जो Google pay ऐप से वो चार बैंकों के द्वारा यूपीआई आईडी बनाता है। यहाँ पर चार बैंक कौन सा कौन सा है? H D F C bank, Axis bank, I C I bank, S B I bank. ये जो चारों बैंक है, इस चारों बैंक के द्वारा ही यहाँ पर यूपीआई आईडी बनाया जाता है। इसीलिए फ्रेंड्स आपको एच डी एफ सी बैंक के थ्रू एक Message आया था कि आपका एच डी एफ सी बैंक के थ्रू Message में जो रजिस्ट्रेशन हो चुका है। तो यही कारण था कि आपका अलग सा बैंक दिख रहा है और रजिस्ट्रेशन होने का कारण यही है। तो फ्रेंड्स इसी तरह से आपको भी चेक करना है कि क्या कारण था और ये जो प्रॉब्लम है आपका सॉल्व अगर हो चुका है तो मेरे वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पर आप नहीं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you friend, video का।